दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस औरत की जो 22 जनवरी को राम मंदिर के उद्घाटन के समय अपना मौन व्रत तोड़ देगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं झारखंड की 85 साल की औरत सरस्वती देवी की, जिन्होंने उन्नीस सौ बानवे से यानी कि तीन दशक से मौन व्रत धारण किया हुआ है और जिस दिन राम मंदिर का उद्घाटन होगा उसके बाद वो अपना मौन व्रत तोड़ देगी। आपको बता दें कि सरस्वती देवी को अयोध्या में मौनी माता के नाम से जाना जाता है और वह सांकेतिक भाषा के माध्यम से अपने परिवार के सदस्यों के साथ संवाद भी करती है। वह लिखकर भी लोगों के साथ बात करती है। हालांकि उन्होंने मौन व्रत से कुछ समय का विराम भी लिया था। जी हां, आपको बता दें कि 2020 तक वो दिन में सिर्फ एक घंटा बोलती थी, वो भी दोपहर के समय, और बाकी के 23 घंटे वह मौन व्रत धारण करके रखती थी। लेकिन जिस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राम मंदिर की नींव रखी, उस दिन से उन्होंने पूर्ण रूप से मौन धारण कर लिया और ये कहा कि जिस दिन राम मंदिर का उद्घाटन होगा उस दिन वह अपना मौन व्रत तोड़ेंगी। उनके बेटे हरेराम अग्रवाल, जो कि 55 साल के हैं, उन्होंने बताया कि 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे का वो दिन था जिस दिन उनकी माता जी ने अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण तक मौन व्रत धारण करने की शपथ ली थी। उन्होंने कहा था कि जिस दिन राम मंदिर का उद्घाटन होगा उसी दिन वह अपने इस व्रत को तोड़ेंगी और वह बहुत खुश हैं कि आने वाली 22 जनवरी को जिस दिन राम मंदिर का उद्घाटन होगा उस दिन वह अपना मौन व्रत खोल देंगी। आपको बता दें कि उनके परिवार के सदस्यों ने बताया है कि उनके 8 बच्चे हैं, जिनमें से 4 बेटियां हैं और 1986 में सरस्वती देवी के पति की मृत्यु हो गई थी। उसके बाद उन्होंने अपना सारा जीवन भगवान राम को समर्पित कर दिया था और अपना ज्यादातर समय तीर्थ यात्राओं में व्यतीत करती थी। उनके छोटे बेटे नंदलाल की पत्नी इनू अग्रवाल ने बताया कि शादी के कुछ महीने बाद ही उन्होंने अपनी सास को भगवान राम की भक्ति में मौन व्रत धारण करते हुए देखा है। उन्होंने बताया कि वैसे तो हम उनकी ज्यादातर सांकेतिक भाषा को समझ लेते हैं, लेकिन लिखकर वो जो भी बात करती हैं उनके वाक्य बहुत ही जटिल होते हैं। उन्होंने कहा कि मैंने अपनी सास को देखा है कि वो श्री राम के प्रति समर्पित रही हैं और उन्होंने राम मंदिर के निर्माण तक मौन व्रत धारण करने का संकल्प लिया था। उन्होंने ये भी बताया कि उनकी सास जो है वो कुछ समय के लिए बात करती थी, सिर्फ दोपहर में 1 घंटा, लेकिन जिस दिन नींव रखी गई थी राम मंदिर की, उसके बाद उन्होंने पूर्ण रूप से मौन व्रत धारण कर लिया था। और वह सभी बहुत खुश हैं कि अब सरस्वती देवी जो है जिस संकल्प के साथ मौन व्रत को धारण करके बैठी थी वो संकल्प उनका पूरा हो रहा है। राम मंदिर के उद्घाटन के बाद वह मौन व्रत तोड़ देंगी।